बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने अक्सर देखा होगा कि अक्सर हमारे डोर मैट या फिर हमारे कारपेट में बाल फंस जाते हैं, जिसको साफ करना हमें काफी मुश्किल लगता है। बाल हमसे निकलते ही नहीं हैं, चाहे हम जितनी भी कोशिश क्यों ना कर लें। अगर आपका भी डोर मैट इस तरह से बालों वाला है तो फिर आपके लिए भी काफी मुश्किल होती होगी, क्योंकि इस तरह के डोर मैट या फिर कारपेट में बाल वगैरह ज्यादा फंस जाते हैं, जो लाख कोशिशों के बावजूद भी साफ नहीं होते। तो इन बालों को साफ करने के लिए आपने लेना है कपड़े धोने वाला ब्रश। इसके साथ आपने कारपेट पर रब करना है। जब आप इस तरह से कारपेट पर ब्रश फेरेंगे तो सारे बाल ब्रश के अंदर आ जाएंगे। अगर आप कपड़े धोने वाले ब्रश का इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो आप किसी पुराने कंघे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि बाल कंघे में भी बहुत आसानी से फंस जाएंगे। फिर आपको किसी भी किस्म की कोई भी परेशानी नहीं होगी। अक्सर मेरे हाथ से गिरकर बहुत सी चीजें टूट जाती हैं। ये बॉक्स भी मेरे हाथ से गिरकर ही टूटा है। अगर हम इसको बाजार से खरीदने जाएं तो ये हमें बहुत कॉस्टली मिलेगा, लेकिन आज हम घर में खुद से इसे ठीक करेंगे। तो इसके लिए आपने कपड़े की लंबी लंबी सी लाइनें काट लेनी हैं अपने बॉक्स के हिसाब से। मतलब जितना बॉक्स आपका टूटा हुआ है उसी के हिसाब से कपड़े की लाइनें काट लें। मेरा ये बॉक्स तीन जगह से टूटा हुआ है, एक नीचे से और दो जगह से साइडों से, तो मैंने इसी के हिसाब से कपड़ा लिया है। अब हम इस कपड़े को टूटी हुई जगहों पर लगाएंगे एल्फी के साथ। पहले आप टूटी हुई जगह पर एल्फी लगाएं और फिर ऊपर कपड़ा रख दें और बाद में आपने फिर से कपड़े के ऊपर भी एल्फी को लगाना है। आपने इन दोनों किनारों को अच्छी तरह से पकड़कर एल्फी लगानी है। मैंने पहले भी आपको जग को जोड़ने की टिप बताई थी, आज मैं आपको फ्रिज के सब्जी वाले बॉक्स को जोड़ने की टिप बता रही हूँ, जो 100% आपको फायदा देगी और आपके बहुत से पैसे बचाएगी। इसी तरह से मैं आपको सारी टूटी हुई जगहों पर एल्फी और कपड़ा लगाकर दिखाती हूँ। तो ये देखें व्यूवर्स, मैंने सारे बॉक्स को ठीक कर लिया है। अब ये बिल्कुल भी नहीं टूटेगा। अब आप इसमें जो चीजें मर्जी रखें, ये पहले की तरह ही काम करेगा। तो हमने घर में जुगाड़ लगाकर अपने बहुत से पैसे जाया होने से बचा लिए हैं। आप भी लाजमी एक बार इस टिप को ट्राई करके देखें, आपको इसका रिजल्ट इंशाल्लाह 100% मिलेगा। नेक्स्ट टिप मेरी पर्दों से रिलेटेड है। अक्सर हमें पर्दों को कवर करना पड़ता है, तो मैंने बहुत से लोगों को देखा है किसी कपड़े से बांध लेते हैं, जिससे हमारे पर्दे ज्यादा खूबसूरत नहीं लगते और देखने में काफी बुरे लगते हैं। इस तरह से रूम के अंदर वाले कर्टन हमारे रूम की डेकोरेशन ही खराब कर देते हैं। आज मैं आपको रूम के कर्टन समेटने की बहुत जबरदस्त टिप बताऊंगी, जिससे आपके कर्टन आपके रूम को सजा देंगे। तो इसके लिए आपने लेनी है एक मेटल की चूड़ी, इसको आपने दरमियान से काट लेना है। इस तरह की मेटल की चूड़ियां भी हमारे घर में बहुत ज्यादा होती हैं, जिनको हम बेकार समझकर फेंक देते हैं। आप किसी भी पुरानी मेटल की चूड़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इन चूड़ियों को इस तरह भी इस्तेमाल में लाकर अपने बहुत से पैसे जाया होने से बचा सकते हैं। इस चूड़ी को अगर आप पेंट वगैरह करना चाहते हैं तो पेंट भी कर सकते हैं। इस चूड़ी का ये भी फायदा होगा कि आप इससे कर्टन को लूज भी कर सकते हैं और टाइट भी, मतलब जैसे आपको पसंद हो वैसे ही कर लें। दोनों तरह से ये आपको काम देगी। ये बहुत बेस्ट तरीका है, इससे आपके रूम के कर्टन या फिर बाहर के कर्टन देखने में बहुत खूबसूरत लगेंगे। तो है ना कितने कमाल की और आपको फायदा पहुंचाने वाली टिप। ये टिप मेरी आपको कैसे लगी मुझे कमेंट्स में लाजमी बताएं। आपने अक्सर नोट किया होगा कि पानी वाली बोतलों का ज्यादा इस्तेमाल करके इसमें काई जम जाती है, जिसको साफ करना काफी मुश्किल होता है और फिर हमारा दिल ही नहीं करता कि हम दोबारा इसमें पानी डालकर रखें। बहुत सी खवातीन तो इनको उठाकर बास्केट में फेंक देती हैं। आज मैं आपको ऐसा जबरदस्त तरीका बताऊंगी जिससे पानी वाली बोतल मुकम्मल साफ हो जाएगी। तो इसके लिए सबसे पहले आपने इस बोतल में डालना है वन टेबल स्पून बेकिंग सोडा, जिसका इस्तेमाल हम ज्यादातर खानों में करते हैं। फिर हम इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून के करीब वाइट विनेगर, जिसको हम सिरका भी कहते हैं। सफाई में ये दोनों चीजें बहुत बेस्ट किरदार अदा करती हैं। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा शैम्पू, ये आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं जो आपके घर में मौजूद हो। और फिर हम इसमें डालेंगे एक कप नीम गर्म पानी। फिर हम इस बोतल का कैप बंद करके इसको एक मिनट के लिए शेक करेंगे। जो भी चीजें हमने इस बोतल में डाली हैं ये सब चीजें बहुत बेस्ट हैं सफाई के मामले में। ये आपकी बोतल में जितनी भी काई जमी होगी उसको साफ कर देंगी। अब मैं आपको इस बोतल को वॉश करके दिखाती हूँ। तो ये देखेंगे बोतल कितनी ज्यादा साफ हो गई है। ना तो इस पर हमारी ज्यादा मेहनत लगी है और ना ही हमारा वक्त जाया हुआ है और हमने मिनटों में अपनी बोतल को जाया होने से बचा लिया है। तो है ना कितनी जबरदस्त और आपको फायदा पहुंचाने वाली टिप। ये टिप मेरी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में लाजमी बताएं। नेक्स्ट टिप मेरी बरसात के मौसम में बिस्किट वगैरह को नमी से बचाने से रिलेटेड है। अक्सर बरसात के मौसम में बच्चे वगैरह बिस्किट खाकर आधे बिस्किट के पैकेट को ऐसे ही छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से इसमें नमी आ जाती है और सारे बिस्किट खराब हो जाते हैं। फिर दोबारा से इन बिस्किट्स को खाने का दिल बिल्कुल भी नहीं करता। आज मैं आपको ऐसी जबरदस्त टिप बताऊंगी जिससे आपके बिस्किट खराब नहीं होंगे और ना ही इनमें नमी आएगी। तो इसके लिए आपने लेने हैं दो से तीन लौंग, इनको आपने इस पैकेट में डाल देना है और फिर इसको अच्छी तरह से बंद कर दें। अगर रबर बैंड है तो इसको लगा दें ताकि इसमें नमी ना आ जाए, फिर आपके बिस्किट नमी से महफूज रहेंगे। तो है ना कितने कमाल की और आपको फायदा पहुंचाने वाली टिप। ये टिप मेरी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में लाजमी बताएं।
आज मैं आपको कपड़ों की स्मेल दूर करने, कपड़ों के ज़िद्दी किस्म के दाग साफ करने, इनकी शाइनिंग लाने और इसके अलावा कम सर्फ में इनको धोने की बहुत ज़बरदस्त टिप बताऊंगी, जिससे आपकी ये वाली प्रॉब्लम भी आज सॉल्व हो जाएगी और इससे आपकी बिजली की भी बचत होगी, क्योंकि एक ही राउंड में आपके कपड़े चकाचक साफ हो जाएंगे कि आप खुद भी देखकर हैरान होंगे। तो इसके लिए वीडियो को एंड तक पूरा वॉच करें। तो यहाँ पर मैंने मशीन में पानी डाल लिया है। मैंने अपनी मशीन के हिसाब से पानी डाला है, आप अपनी मशीन के हिसाब से पानी डालें। अब हम इसमें डालेंगे टू टेबलस्पून सरफ। ये आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं जो आपके घर में मौजूद हो। ये आपने बहुत ज़्यादा नहीं डालना, बस थोड़ा सा ही डालना है। ये तकरीबन ना होने के मुतरादिफ है। इसके साथ हम आज बहुत ज़्यादा कपड़े धोने वाले हैं। अब हम इसमें एक चीज़ और डालेंगे, वो है नमक। इसके आपने सिर्फ टू टेबलस्पून डालने हैं, ज़्यादा नहीं डालना। ये वही नमक है जिसको हम खानों में इस्तेमाल करते हैं। अब आपने अच्छी तरह से इसकी झाग बनानी है और फिर इसमें कपड़ों को डालना है। इसमें आपने ना ज़्यादा सर्फ डालना है, ना सिरका और ना ही बेकिंग सोडा। और एक ही राउंड में आपके कपड़े चकाचक साफ हो जाएंगे। इससे आपकी बिजली की भी बचत होगी और सर्फ की भी, और तो और इससे आपके कपड़ों से दाग धब्बे भी साफ होंगे और स्मेल भी नहीं आएगी। और एक ही राउंड में आपके कपड़े चकाचक साफ हो जाएंगे। इससे आपकी बिजली की भी बचत होगी और सर्फ की भी। इससे आपके कपड़ों से दाग धब्बे भी साफ होंगे, स्मेल भी नहीं आएगी और शाइन भी करेंगे। अब मैं एक राउंड घुमा कर आपको दिखाती हूँ। तो आप देख सकते हैं कि मैंने एक राउंड इसको चला लिया है। अब हम इसमें से कपड़े निकालेंगे। आप कपड़ों को चेक करें कि ये कितने ज्यादा साफ हो गए हैं। इस पर ना तो हमारी ज्यादा मेहनत लगी है और ना ही हमारा वक्त ज़ाया हुआ है। आप भी अगर अपने बहुत से पैसे बचाना चाहती हैं तो आज की मेरी इस टिप को लाजमी फॉलो करें, जिससे आपके बहुत से पैसे ज़ाया होने से बचेंगे। अब मैं इन कपड़ों को खंगाल कर सुखा लूंगी। आप भी जैसे इनको खंगालते हैं वैसे ही खंगाल कर सुखाएं। तो है ना कितनी ज़बरदस्त और आपके फ़ायदे की टिप। ये टिप मेरी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में लाजमी बताएं। आज आप बगैर हाथ लगाए और बगैर पैसे खर्च किए जुओं का मुकम्मल खात्मा कर लेंगे। ये ऐसी कमाल की टिप है जो आपने पहले ना कभी सुनी होगी और ना ही कभी देखी होगी। अक्सर गर्मियों के मौसम में जुएं बहुत ज्यादा हो जाती हैं, जिनसे जान छुड़ाना काफी मुश्किल होता है। आज आपकी ये वाली प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। तो इसके लिए सबसे पहले आपने लेनी है दो कपूर की गोलियां या फिर टिक्कियां। इसको आपने पीस लेना है, ये बहुत जल्द पिस जाती हैं और आप कपूर की गोलियां या फिर टिक्कियां भी ले सकते हैं, क्योंकि ये गोलियों और टिक्कियों की शक्ल में होती हैं। तो इनका पाउडर बन चुका है।
अब हम इनको एक बॉल में डालेंगे। फिर हम लेंगे एक लीमू, इसका सारा रस हम इसमें डाल लेंगे। आपने इनसे सारे बीज वगैरह निकाल लेने हैं। एक लीमू का रस काफी होगा, इससे आपके बाल नरमो मुलायम और शाइनी हो जाएंगे। ये आपके बालों को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएगा, बल्कि आपके बालों को ठीक करेगा। फिर हम इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून नारियल का तेल। ये आपने अपने बालों के हिसाब से डालना है। अगर आपके बाल छोटे हैं तो कम डाल लें, अगर ज्यादा बड़े हैं तो आप ज्यादा तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। नारियल का तेल बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। ये आपके बालों में डैंड्रफ नहीं होने देगा। इससे आपके बाल शाइनी, घने और लंबे होंगे। फिर आपने इन तमाम चीजों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। कपूर की गोलियां आपके बालों से जुओं और लीखों का मुकम्मल खात्मा करेंगी। ये वैसे भी हर तरह के कीड़ों मकोड़ों का खात्मा करती हैं। इसकी खुशबू बहुत स्ट्रॉन्ग होती है। कीड़े मकोड़ों को इसकी स्मेल बहुत बुरी लगती है। इसी तरह से जुएं भी दम घुटने की वजह से मर जाएंगी। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने इसको लगाना कैसे है। आपने रुई के टुकड़े के साथ इसको बालों की जड़ों में लगाना है। अगर बहुत ज्यादा जुएं हैं तो रात को सोने से पहले इसको अपने सर में लगाएं और सो जाएं। सुबह उठकर किसी भी अच्छे शैम्पू से सर धो लें। आप यकीन करें कि आपके सर से जुओं का मुकम्मल खात्मा हो जाएगा। अगर आपके सर में जुएं बहुत ज्यादा हैं तो आपने इस टिप को हफ्ते में दो बार फॉलो करना है, जिससे आपके सर से जुओं का नामो निशान भी मिट जाएगा। ये मिनटों में जुएं खत्म करने का जबरदस्त फॉर्मूला है। अगर आप सारी रात के लिए इसको सर में नहीं लगाना चाहते तो दो घंटे लाजमी लगाएं। इससे कम वक्त में आपने इसको नहीं लगाना। और जब आप सर धो लें तो एक बार बारीक कंघी लाजमी कर लें, क्योंकि इससे मरी हुई जुएं निकल जाएंगी। तो है ना कितनी जबरदस्त और आपके फायदे की टिप। ये टिप मेरी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट्स में लाजमी बताएं। मुझे आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। तो चलें मिलते हैं ऐसी ही एक और जबरदस्त सी वीडियो में। तब तक के लिए इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफिज।